Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज हम 21 नवंबर 2022 के बहुत ही महत्वपूर्ण current affairs के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से और लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, लास्ट में इस लेक्चर का यानी आज के current affairs का टेस्ट भी लगाएंगे, तो आप टेस्ट जरूर दीजिएगा। स्कोर आप कमेंट बॉक्स में बताएं और आपसे एक लास्ट में क्वेश्चन भी पूछा जाएगा तो उसका आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा लें। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, FIFA World Cup 2022 किस देश में आयोजित किया जा रहा है? तो यह कतर में आयोजित किया जा रहा है। तो FIFA World Cup 2022 कहां आयोजित किया जा रहा है? कतर में। जिस प्रकार से क्रिकेट का वर्ल्ड कप दोस्तों बहुत ही लोकप्रिय होता है, उसी प्रकार से फुटबॉल का जो फीफा वर्ल्ड कप होता है वह भी बहुत ही लोकप्रिय होता है। और दोस्तों इस साल यानी 2022 में इसका आयोजन कतर में किया जा रहा है। तो इसका आयोजन 20 नवंबर 2022 से शुरू हुआ है और इसका समापन यानी फाइनल मैच 18 दिसंबर 2022 को खेला जाएगा। कतर पहला ऐसा अरब देश बन गया है जहां फीफा का विश्व कप हो रहा है। दोस्तों 2022 का जो फीफा विश्व कप हो रहा है उसका शुभंकर जरूर याद रखिएगा। उसका शुभंकर है कौन? लाइव। दोस्तों फीफा विश्व कप 2002 के बाद दूसरी बार एशिया में फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन हो रहा है। इससे पहले जापान और साउथ कोरिया में संयुक्त रूप से इसका आयोजन 2002 में किया गया था। दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप 2022 में भारत की तरफ से उद्घाटन समारोह यानी ओपनिंग सेरेमनी में कौन शामिल हुए हैं? उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ शामिल हुए हैं। उपराष्ट्रपति जो हैं जगदीप धनखड़ हैं और दोस्तों वो भारत के चौदहवें उपराष्ट्रपति हैं, याद रखना है, ठीक है। फीफा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी डिस्कस करते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है federation international de football association. इसका हेडक्वार्टर है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। इसकी स्थापना 21 मई 1904 को हुई थी। पहला विश्व कप 1930 में आयोजित किया गया था। और दोस्तों जो 21वां विश्व कप है जो कि 2016 में आयोजित किया गया था, कब? 2016 में। तो यह रूस में आयोजित किया गया था और उसमें जो चैंपियन बना था वो कौन बना था? फ्रांस बना था, ठीक है दोस्तों। 2026 में अगला जो फीफा वर्ल्ड कप है वो कहां आयोजित किया जाएगा? कनाडा, अमेरिका और मैक्सिको में आयोजित किया जाएगा। दोस्तों ब्राजील जो है वो फुटबॉल की सबसे सफल टीम है जिसने 5 बार वर्ल्ड कप को जीता है। इटली और जर्मनी ने अब तक चार-चार बार इस खिताब को जीता है। अगला प्रश्न है, मनिका बत्रा ने एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों मनिका बत्रा जो हैं वो टेबल टेनिस की खिलाड़ी हैं, तो उन्होंने एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। अब ये इतना खास क्यों है मेडल दोस्तों? क्योंकि अभी तक कोई भी भारतीय टेबल टेनिस प्लेयर ऐसी नहीं हुई है जिसने एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में मेडल जीता हो, लेकिन मनिका बत्रा ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल के लिए जो मुकाबला हुआ था उसमें जापान के खिलाड़ी को हराया था। दोस्तों, मनिका बत्रा इस टूर्नामेंट में मेडल जीतने वाली दूसरी इंडियंस हैं, यानी दूसरी भारतीय हैं, लेकिन पहली महिला खिलाड़ी है, याद रखना है। इससे पहले चेतन बबूर ने उन्नीस में रजत पदक और साल 2000 में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। अगला प्रश्न है, तबस्सुम कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो दोस्तों, तबस्सुम जो थी वो एक प्रसिद्ध अभिनेत्री थी, तो इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो प्रसिद्ध अभिनेत्री तबस्सुम का 19 नवंबर 2022 को निधन हो गया है। उन्होंने कई हिंदी फिल्मों में बाल कलाकार के रूप में कार्य किया था। दोस्तों, तबस्सुम को दूरदर्शन के लोकप्रिय टॉक शो फूल खिले हैं गुलशन गुलशन, तो इसकी मेजबानी के लिए उन्हें जाना जाता है। उन्होंने 1960 में जो एक ऐतिहासिक फिल्म बनी थी जिसका नाम था मुगले आजम, तो उसमें उन्होंने एक छोटा सा अभिनय भी किया था। दोस्तों, मुगले आजम में पृथ्वीराज कपूर, दिलीप कपूर और मधुशाला, इन सभी ने अभिनय किया था और उसी में जो तबस्सुम थी उन्होंने एक छोटा सा अभिनय किया था। हाल ही में जो निधन हुए हैं, चलिए उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो अब्बास मुंतसिर का हाल ही में निधन हुआ है, वो कौन थे? तो भारत के बास्केटबॉल प्लेयर थे। बिरजू शाह कौन थे? भारतीय मुक्केबाज। शेख अली प्रसिद्ध इतिहासकार थे। साइरस मिस्त्री टाटा सन्स के पूर्व चेयरमैन थे। अभिजीत सेन कौन थे? प्रसिद्ध अर्थशास्त्री थे। समर बनर्जी कौन थे? भारतीय फुटबॉल टीम के पूर्व कप्तान थे। एलिजाबेथ द्वितीय कौन थी? ब्रिटेन की महारानी थी। कमल नारायण सिंह कौन थे? भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश थे। राजू श्रीवास्तव कौन थे? प्रसिद्ध कॉमेडियन थे। तो इनका हाल ही में निधन हुआ है, इनको भी आप नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, भारत के पहले निजी रॉकेट का नाम क्या है जिसे हाल ही में इसरो ने लॉन्च किया है? तो दोस्तों, यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस क्वेश्चन में हमने थ्री स्टार लगाए हैं। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों, भारत के पहले निजी रॉकेट का नाम क्या है जिसको इसरो ने लॉन्च किया है? उसका नाम है विक्रम एस। क्या नाम है? विक्रम एस। तो इसरो के द्वारा भारत का पहला निजी रॉकेट विक्रम एस आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया है। चलिए दोस्तों, यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट बातें जान लेते हैं। देखिए, इसरो के पूर्व वैज्ञानिक थे जिनका नाम था पवन कुमार चन्ना और नागा भरत डाका। तो इन लोगों ने क्या काम किया कि इसरो को छोड़ दिया। ये लोग रॉकेट बनाना पहले से जानते थे। तो इन्होंने 2018 में, कब दोस्तों? 2018 में एक स्काई रूट एरोस्पेस नाम की एक कंपनी बनाई, ठीक है, जिसका काम था रॉकेट बनाना। ठीक है दोस्तों, तो अब इसने विक्रम सीरीज की कुछ रॉकेटें बनाई है और उसी विक्रम सीरीज में एक रॉकेट का नाम है विक्रम एस। जो विक्रम नाम रखा गया है ये विक्रम साराभाई के नाम पर रखा गया है, जिन्हें भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक कहा जाता है। ठीक है, तो दोस्तों जो स्काई रूट एरोस्पेस कंपनी है उसके संस्थापक कौन है? पवन कुमार चंदना और नागा भरत डाका। तो इन्होंने जो कंपनी बनाई उसकी अब जो पहली रॉकेट है उसको लॉन्च किया गया है और ये निजी रूप से पहली रॉकेट है भारत की, इसलिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, अब ये रॉकेटें भारत के अंतरिक्ष क्षेत्र में बहुत ही क्रांति लाने वाली हैं। देखिए दोस्तों कैसे क्रांति लाएंगी, तो आप ध्यान से सुनिएगा। देखिए होता क्या है कि अगर इसरो को कोई छोटा सा भी उपग्रह लॉन्च करना होगा तो उसे जीएसएलवी, पीएसएलवी नाम की जो रॉकेट हैं उनसे लॉन्च करना होगा, लेकिन उनका खर्च जो है वो बहुत अधिक होता था। लेकिन अब जो ये रॉकेटें बनाई गई हैं इसमें क्या होगा, खर्च बहुत कम है, बहुत सस्ते दाम में और हम अब उपग्रह लॉन्च कर सकते हैं। जो पृथ्वी की निचली कक्षा होती है उसमें जो उपग्रह लॉन्च करने होते हैं उनको अब हम आसानी से लॉन्च कर सकेंगे। तो इससे इसरो को भी फायदा होगा और स्काई रूट एरोस्पेस को भी फायदा होगा। ठीक है, इसरो की बात आई है तो इसका फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जो कि भारत की एक अंतरिक्ष कंपनी है, अंतरिक्ष एजेंसी है। दोस्तों भारत की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम जरूर याद रखिएगा, उसका नाम क्या है? इसरो है। इसके अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। इसका मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक में है। अगला प्रश्न है, आठवीं नॉर्वे भारत संयुक्त कार्यकारी समूह समुद्री बैठक कहां आयोजित की गई है? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा मुंबई में। ठीक है, तो भारत और नॉर्वे के बीच अभी हाल ही में समुद्री बैठक आयोजित की गई है। कहां पर दोस्तों? मुंबई में आयोजित की गई है। तो इसमें ग्रीन समुद्र पर बात की गई है। ग्रीन समुद्र का मतलब यह है दोस्तों, ध्यान से समझिएगा। देखिए होता क्या है कि समुद्र में बहुत सारे जहाज चलते हैं, नावें चलती हैं, तो उनमें इस प्रकार का कार्यक्रम बनाया जा रहा है कि इनमें अब ग्रीन अमोनिया का यूज किया जाए और हाइड्रोजन का यूज किया जाए, जिससे होगा क्या कि समुद्र में जो पॉल्यूशन है उसको कम किया जा सकेगा। तो इन्हीं सभी कार्यक्रमों को लेकर के आठवीं नॉर्वे भारत संयुक्त कार्यकारी समूह की समुद्री बैठक आयोजित की गई है। ठीक है दोस्तों, तो इस बैठक में ग्रीन अमोनिया और हाइड्रोजन जैसे वैकल्पिक ईंधनों के उपयोग पर विचार विमर्श किया गया है। देखिए दोस्तों, यहां पर बात आई है नॉर्वे की। तो नॉर्वे जो है वो यूरोप महाद्वीप का एक देश है। इसकी राजधानी ओस्लो है और यहाँ की जो प्रधानमंत्री हैं वो हैं जोनास गहर स्टोर। दोस्तों इसकी जो सीमा है, यानी कि जो नॉर्वे की सीमा है वो स्वीडन से लगती है। इसके अलावा इसकी सीमा फिनलैंड से लगती है और नॉर्वे की सीमा रसिया से भी लगती है। तो ये सभी पॉइंट आप नोट जरूर करिएगा।
अगला प्रश्न है, विश्व बाल दिवस 2022 कब मनाया गया है? इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आंसर है इसका 20 नवंबर को। अभी हाल ही में हमने कुछ दिन पहले राष्ट्रीय बाल दिवस या बाल दिवस मनाया है, तो वो कब मनाया है? 14 नवंबर को मनाया है। कब मनाया है दोस्तों? 14 नवंबर को, ठीक है। तो 14 नवंबर को बाल दिवस मनाया जाता है इंडिया में पंडित जवाहरलाल नेहरू की जन्म जयंती पर, और इसके अलावा 20 नवंबर को विश्व बाल दिवस मनाया जाता है। तो ये दोनों पॉइंट जो हैं वो आप नोट जरूर कर लीजिएगा। अगर आप इस लेक्चर का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहां से आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, जहां से आप किसी भी ऐप को डाउनलोड करते हैं, वहां पर आपको Studykar सर्च करना है तो आपको हमारा जो एप्लीकेशन है मिल जाएगा। वहां पर daily current affairs के जो पीडीएफ हैं वो डलते हैं, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो 2022 की थीम क्या है? विश्व बाल दिवस की समावेशन हर बच्चे के लिए। हर साल 20 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देने के लिए, दुनिया भर में बच्चों के बीच जागरूकता बढ़ाने के लिए और बच्चों के कल्याण में सुधार के लिए विश्व बाल दिवस मनाया जाता है। और 14 नवंबर को भारत में राष्ट्रीय बाल दिवस मनाया जाता है, ठीक है। विश्व स्तर पर बच्चों के लिए काम करने वाली संस्था का नाम क्या है? यूनिसेफ। चलिए यूनिसेफ के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें डिस्कस करते हैं। इससे पहले हम बात करेंगे बाल अधिकार सप्ताह की। तो बाल अधिकार सप्ताह कब से कब तक मनाया जाता है? तो ये 14 से 20 नवंबर के बीच में मनाया जाता है, यानी राष्ट्रीय बाल दिवस से लेकर के विश्व बाल दिवस तक भारत में बाल अधिकार सप्ताह मनाया जाता है। बात कर लेते हैं अब यूनिसेफ की। तो यूनिसेफ को हम यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड के नाम से भी जानते हैं और इसकी स्थापना 11 दिसंबर 1946 को की गई थी, ठीक है। 1953 में इसका नाम संयुक्त राष्ट्र बाल कोष कर दिया गया था। यह बच्चों और माताओं को विकास और मानवीय सहायता प्रदान करता है। इसका मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में है। अगला प्रश्न है, ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से हाल ही में किसे सम्मानित किया गया है? तो उनका नाम है दानिश मंजूर भट्ट। तो दोस्तों कश्मीरी पत्रकार हैं कौन? दानिश मंजूर भट्ट। तो उन्हें संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यूयॉर्क में भारतीय वाणिज्य दूतावास में आयोजित एक समारोह में कोविड 19 राहत प्रयासों के लिए बेहतरीन काम करने के लिए ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार महावाणिज्य दूत रणधीर जायसवाल, जो कि एक आईएएस हैं, और प्रेम भंडारी, ये अध्यक्ष हैं जयपुर फुट यूएसए के, तो उनके द्वारा ये पुरस्कार उन्हें दिया गया है।
अगला प्रश्न है, मेटा ने किसे मेटा इंडिया का नया प्रमुख नियुक्त किया है? तो दोस्तों उनका नाम है संध्या देवनाथन। क्या नाम है? संध्या देवनाथन। तो दोस्तों मेटा, जिसे पहले फेसबुक के नाम से जाना जाता था, तो उसने अब संध्या देवनाथन को मेटा इंडिया का प्रमुख नियुक्त किया है। यानी अब जो मेटा इंडिया है उसकी कमान किसके हाथ में आ गई है? संध्या देवनाथन के हाथ में आ गई है। ठीक है दोस्तों, संध्या देवनाथन ने किसका स्थान लिया है? अजीत मोहन का स्थान लिया है। संध्या देवनाथन जनवरी 2016 में सिंगापुर में समूह निदेशक और सी ई कॉमर्स, ट्रैवल और फिनसर्व के रूप में मेटा में शामिल हुई थी। देखिए दोस्तों, मेटा मतलब जिसे फेसबुक कहा जाता था, तो फेसबुक ये नहीं जो आप मोबाइल में चलाते हैं, और फेसबुक कंपनी की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो फेसबुक कंपनी की स्थापना 2004 में की गई थी और इसके संस्थापक कौन है? मार्क जुकरबर्ग हैं। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, नो मनी फॉर टेरर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये नई दिल्ली में आयोजित हुआ है। कौन सा सम्मेलन दोस्तों? नो मनी फॉर टेरर। तो इसका सम्मेलन जो है वो नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सम्मेलन था। इस सम्मेलन का आयोजन कब से कब तक किया गया है? तो 18 और 19 नवंबर को किया गया है। और दोस्तों इसकी मेजबानी किसने की है? एनआईए के द्वारा की गई है। ठीक है दोस्तों, भारत की एक सुरक्षा एजेंसी है जिसका नाम क्या है? एनआईए। तो उसके द्वारा नो मनी फॉर टेरर सम्मेलन का आ, की मेजबानी की गई है। इसी तरह की पहली बैठक 2018 में पेरिस फ्रांस में आयोजित की गई थी और दूसरी बैठक 2019 में मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में आयोजित की गई थी। इस सम्मेलन का उद्देश्य है आतंकवाद पर चर्चा करना और उससे निपटने के लिए योजना तैयार करना। लेकिन दोस्तों आपके माइंड में एक सवाल आ रहा होगा कि ये जो नो मनी फॉर टेरर सम्मेलन है, इसमें क्या पाकिस्तान शामिल हुआ था? तो बिल्कुल नहीं, भारत ने बुलाया ही नहीं। अगला प्रश्न है, पहली formula E world championship race कहां आयोजित की जाएगी? तो इसका आयोजन हैदराबाद में किया जाएगा। तो पहली formula E world championship race का आयोजन हैदराबाद में किया जाएगा, जिसमें दोस्तों इस प्रकार की जो इलेक्ट्रिक कारें हैं वो दौड़ेंगी, रेस लगाएंगी। ठीक है, तो हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी और इंडियन रेसिंग लीग संयुक्त रूप से 19 और 20 नवंबर 2020 को हैदराबाद में भारत की पहली स्ट्रीट सर्किट कार रेसिंग का आयोजन कर रहे हैं, कर चुके हैं। ठीक है, तो पहले क्या हुआ है? स्ट्रीट सर्किट कार रेसिंग हुई है यहां पर। कब से कब तक? 19 और 20 नवंबर को हुई है। ठीक है, इसका आयोजन हो चुका है। लेकिन दोस्तों क्वेश्चन था हमारा फार्मूला E world championship race, तो इसका आयोजन होगा 10 और 11 फरवरी 2023 में। कहां पर होगा? हैदराबाद में इसका आयोजन किया जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये थे आज के महत्वपूर्ण current affairs के क्वेश्चन। अब हम एक टेस्ट लगाते हैं, तो इस टेस्ट के आधार पर दोस्तों आप अपना स्कोर जो है वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। पहला क्वेश्चन है, रिवाइज कर लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं। तो FIFA World Cup 2022 किस देश में आयोजित किया जा रहा है? कतर में आयोजित किया जा रहा है। मनिका बत्रा ने एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में कौन सा मेडल जीता है? ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तबस्सुम कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो दोस्तों तबस्सुम एक क्या थी? अभिनेत्री थी। भारत के पहले निजी रॉकेट का नाम क्या है जिसे हाल ही में इसरो ने लॉन्च किया है? उसका नाम है विक्रम एस। आठवीं नॉर्वे संयुक्त कार्यकारी समूह समुद्री बैठक कहां आयोजित की गई है? तो ये मुंबई में आयोजित की गई है। फीफा बाल दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये 20 नवंबर को मनाया गया है। ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से हाल ही में किसे सम्मानित किया गया है? दानिश मंजूर भट्ट को। मेटा ने किसे मेटा इंडिया का नया प्रमुख नियुक्त किया है? संध्या देवनाथन को। नो मनी फॉर टेरर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? नई दिल्ली में। पहली formula E world championship race कहाँ आयोजित की गई? हैदराबाद में। तो चलिए अब आपसे ये उम्मीद रखते हैं कि आप इसका स्कोर जरूर बताएंगे कि आपका स्कोर कितना रहा है। इसके बाद आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। फीफा विश्व कप 2022 किस देश में आयोजित किया जा रहा है? जो भी इसका राइट आंसर हो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ऑप्शन आपके सामने है। ठीक है, तो अगर आपने लेक्चर बहुत ही ध्यान से सुना होगा तो आप जरूर इसका आंसर देंगे। देखिए दोस्तों, अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो ऐप को डाउनलोड कर लें, स्टडी मटेरियल पर जाएंगे तो आपको पीडीएफ मिल जाएगा। और इसके अलावा दोस्तों मंथली current affairs जो भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ है वो सभी उपलब्ध है हमारे ऐप पर। तो आपको गूगल प्ले स्टोर पर सर्च करना है Studykar, आपको ऐप मिल जाएगा। लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।